हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं टमाटर मूंगफली वाली Perfect Dosa chutney की रेसिपी। ये बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। एक पैन लेंगे, उसे गर्म कर लेंगे और उसमें डालेंगे मस्टर्ड ऑयल दो बड़े चम्मच। फिर उसमें डालेंगे साबुत धनिया एक चम्मच और उसे हल्का सा भूनेंगे, हल्का सा कलर आने तक। फिर इसमें डालेंगे सूखी लाल मिर्ची तीन से चार, अदरक डालेंगे दो से तीन इंच। मिर्ची आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकती हैं। और फिर लहसुन की कलियां डालेंगे दस से पंद्रह। इसे भी हम अच्छे से हम भूनेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे। देखिए ये अच्छे से भून रहा है और हल्का हल्का इसमें कलर आने लगा है। तब तब यहाँ पे डालेंगे एक कटा हुआ प्याज बारीक और उसे भी भूनेंगे। और फिर यहाँ पे डालेंगे चना दाल एक चम्मच। इसे भी हल्के आंच में भूनेंगे हम। फिर डालेंगे यहाँ पे मूंगफली दो बड़े चम्मच। अब इसको ना कलर आने तक इसको हम अच्छे से भूनेंगे। जब ये हल्का सा ब्राउन होने लगेगा तब तक इसे हम भूनेंगे धीमी आंच पर। ये देखिए कलर चेंज हो गया है यहाँ पर। तो यहाँ पे डालेंगे टमाटर दो बड़े साइज के बारीक काट करके और इसे भी हम भूनेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो ही रखेंगे। अब यहाँ पे कुछ मसाले डालेंगे। यहाँ पे हल्दी डाल रहे हैं आधा चम्मच। फिर इसमें डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक और फिर इसमें डालेंगे हम धनिया पाउडर एक चम्मच। इसे ना टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है chutney का। अब इसे डाल करके ना एकदम लो फ्लेम पर इसे हम ढक ढक करके भूनेंगे और इसको भूनते भूनते ही इसको हम पका लेंगे ढक ढक करके। ये देख रहे हैं ना इस टाइप से ये टमाटर के ही, टमाटर और प्याज का जो अपना जो पानी है ना रिलीज होगा उसी से हम इसको पका लेंगे सारे चटनियों को। देखिए इस तरह से पक गई है chutney. तब इसे हम उतार करके ठंडा कर लेंगे और इसे मिक्सी जार में हल्के पानी डाल करके पीस लेंगे। पा, पानी डालेंगे कम से कम दो चम्मच, ये दो से तीन चम्मच। और यहाँ तड़के के लिए मैंने ले लिया है पैन और उसमें मस्टर्ड ऑयल डालेंगे, सरसों का तेल, आप कोई भी cooking ऑयल ले सकते हैं। फिर यहाँ डालेंगे सरसों, पीली सरसों मैंने लिया है। फिर हींग।
हींग यहाँ पे लेंगे हम तीन से चार चुटकी और ये जो सरसों है ना थोड़ा चटकने देंगे। फिर इसमें डालेंगे सूखी लाल मिर्ची तीन तीन से चार और फिर करी पत्ता डालेंगे हम दस से बारह। अब इसे ठंडा जब हो जाएगा तो इसमें हम जो chutney है ना उसमें हम तड़का लगा लेंगे। फ्रेंड्स, इस chutney को ना आप स्टोर करके फ्रिज में एक दो दिन रख सकते हैं, क्योंकि हमारी जो chutney है ना अच्छे से पकी हुई है। सारे जो लहसुन, प्याज, टमाटर हमारे अच्छे से पके हुए हैं तो आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं एक दिन तक। और कोई भी प्लेन डोसा या masala dosa के साथ इसको सर्व करें, ये बहुत ही टेस्टी लगती है ये chutney. फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। शुक्रिया, बाय।